हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप सभी दोस्त। आज की वीडियो में हम बात करेंगे iv Fluid के बारे में, यानी कि आज के प्रेजेंट टाइम में weakness, कमजोरी, थकान जब किसी पेशेंट को हो जाती है तो उसको कौन सी बोतल लगाई जाती है। यानी कि जैसे कमजोरी का मौसम है और गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ रही है, कमजोरी हो रही है और पेशेंटों को चक्कर आना, weakness जैसी प्रॉब्लम हो रही है, तो इसमें कौन सी बोतल यूज की जाती है और किस किस कंडीशन में ड्रिप लगानी चाहिए। तो जैसे कि कोई भी प्रोडक्ट या कोई भी सपोज that मान लीजिए बाइक को चलने के लिए ईंधन की आवश्यकता होती है, ईंधन का मतलब पेट्रोल, पेट्रोल का मतलब फ्यूल। तो वैसे ही हमारी बॉडी को चलने के लिए भोजन, ईचिंग, पाचन, एनर्जी, ग्लूकोज की ज़रूरत होती है, जिससे कि हमारा शरीर अच्छे तरीके से चल सके और बढ़िया तरीके से एवरेज दे सके। एवरेज का मतलब है कि बढ़िया अच्छे तरीके से आप मेंटेन कर लेंगे। तो उसी प्रकार से हमारे शरीर में कमजोरी, थकान होती है तो उसके कुछ कारण होते हैं, जैसे कि वाटर। आज के प्रेजेंट टाइम में बहुत ज़्यादा गर्मी है, जिसमें हमारी बॉडी का जो वाटर लेवल है बहुत कम हो चुका है। यानी कि ह्यूमन बॉडी के अंदर पचहत्तर परसेंट यानी कि सेवेंटी फाइव परसेंट वाटर होता है और इस वाटर की वजह से ही हमारा लीवर, ब्रेन, फेफड़े, डाइजेस्टिव सिस्टम, किडनी, कैल्शियम, सारे प्रोडक्ट वाटर अगर लेवल रहेगा तो इनमें आपको कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगी। तो अगर आपको पानी की कमी है शरीर में तो कुछ सिम्टम्स दिखाई देते हैं, जैसे dizziness, headache, bad breath, fatigue, skin dry, constipation यानी कि सिर में दर्द रहना, चक्कर आना, weakness, कमजोरी, स्किन का खुश्क होना, खुजली, मांसपेशियों में प्रॉब्लम, ये प्रॉब्लम डिहाइड्रेशन की वजह से आ जाती है। अब इसमें कौन सी बोतल लगाई जाती है और किस किस कंडीशन में इस्तेमाल की जाती है, बोतल की क्या डोज रहती है, ज़्यादा कमजोरी में क्या मिलाया जाता है बोतल में और किसको नहीं देनी चाहिए। यानी गर्मी में जब आप किसी पेशेंट को बोतल लगाएं तो कौन सी बोतल लगाएं और उस पेशेंट को कौन सी डोज दें और किस मरीज को कौन सी बोतल नहीं लगानी चाहिए, ये बहुत मुख्य सवाल है और इस पर आपको फोकस करना चाहिए। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कमजोरी थकान में यूज होने वाली बोतल की। तो उस बोतल का नाम है ड्रिप का डेक्सट्रोज नॉर्मल सलाइन, जिसको शॉर्ट में DNS बोलते हैं। DNS की बात की जाए तो डिहाइड्रेशन, पानी की कमी, हाइपोग्लाइसीमिया, ग्लूकोज की कमी, patient is not able drink the availability liquid, जो पेशेंट को शरीर में पानी की कमी या ग्लूकोज की कमी होती है उस कंडीशन में DNS बोतल का इस्तेमाल कराया जाता है। अगर डोज की बात की जाए कि कितनी बोतल आपको लगा देनी चाहिए, तो अगर किसी पेशेंट को काफ़ी कमजोरी हो रही है और उसके शरीर में पानी की भी कमी है, ग्लूकोज की भी कमी है, डेक्सट्रोज की कमी है, तो उस कंडीशन में आप 24 घंटे में 3 से 4 बोतल पेशेंट को दे सकते हैं।
उस पेशेंट को तीन से चार आप बोतल दे सकते हैं, लेकिन कुछ पेशेंटों को ये नई बोतल भी नहीं दे सकते। जैसे कुछ पेशेंट होते हैं जिनको शुगर की प्रॉब्लम है, जैसे डायबिटीज़ है, हार्ट प्रॉब्लम है, दिल की धड़कन बढ़ना या हाई बीपी रहने के अगर किसी पेशेंट को हाई बीपी की प्रॉब्लम है तो उस कंडीशन में आपको DNS bottal नहीं लगानी है। तो इसका आपको विशेष ध्यान देना है कि उस कंडीशन में आपको डेक्सट्रोज यानी DNS bottal नहीं चढ़ानी चाहिए। अगर पेशेंट को ज़्यादा कमजोरी है तो उसमें डेक्सट्रोज के अंदर आप क्या क्या मिक्स कर सकते हैं। तो अगर किसी पेशेंट को ज़्यादा weakness हो रही है, कमज़ोरी हो रही है, तो उसमें आप कुछ मल्टीविटामिन इंजेक्शन भी मिला सकते हैं, यानी कि मिक्स करके भी बोतल लगा सकते हैं। तो सबसे पहला आता है पोलीबियन। पोलीबियन की बात की जाए तो इसमें vitamin C one, C two, C twelve पाया जाता है, जो बी ट्वेल्व वगैरह, डी, तो ये आपकी बॉडी में पहुंचने में मेथाक्लोबालामीन आपकी नसों में कमजोरी हो, चक्कर आना हो गए हैं तो आपको मल्टीविटामिन इंजेक्शन होता है जो बोतल में डाल के पेशेंट को लगाया जाता है। अगर उसके बाद भी पेशेंट को ज़्यादा weakness है और ज़्यादा कमजोरी है तब एक इंजेक्शन आता है M B I, multivitamin injection. तो इसके अंदर vitamin A, vitamin B, C, D सारे विटामिन होते हैं और मल्टीविटामिन मल्टी मिनरल्स इंजेक्शन होता है जो आप ड्रिप में लगा के पेशेंट को स्लोली यूज उसको चढ़ा सकते हैं। तीसरा इंजेक्शन आता है आपका C B twelve. C B twelve की बात की जाए तो इसमें विटामिन सी और विटामिन बी ट्वेल्व के सारे फार्मूले होते हैं जो आपकी बॉडी में weakness, कमजोरी को दूर करते हैं। तो अगर किसी पेशेंट को कमजोरी ज़्यादा है, weakness, चक्कर आ रहे हैं, थकान है, तो आप ये बोतल लगाएं और इंजेक्शन डालें। और किसी पेशेंट को हाई बीपी की प्रॉब्लम है या हार्ट रेट बढ़ रही है तो उस कंडीशन में आप इस ड्रिप का यूज नहीं करें। वो आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट करके जवाब दें और अगली वीडियो आपको किस टॉपिक पर चाहिए कमेंट करके भी बता सकते हैं। मिलते हैं अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना नहीं भूलें।